तो नमस्ते जी राम राम सौगत आपका एक और नय ब्लॉग में आज मैं गुमने आया हूँ सौमी नरायन चपिया टैंपल में यह गुजराथी टैंपल है यहाँ पर जादा तर गुजराती लोग आते हैं तो मैं नानी के आया था मेरे नानी का घर है गोंडा और गोंडा से 42 किलो मेटर दूर है यह सौमी नरायन चपिया टैंपल पर अभी टैंपल खुला नहीं है यह तीन बज़े खुलेगा तब हम लोग अंदर जाएंगे तब तक मैं आपको बाहर का नजारा दिखाता हूँ कि सामने टैंपल है वहाँ पर जाएंगे अभी हम लोग अभी फिलाल वह बंद हो गया अभी वह खुलेगा तीन बज़े खुलेगा गाइस तब हम लोग जाएंगे तो गाइस यह है गुजराती रेस्टोरेंट अभी हम लोग जा रहें अंदर कुछ खाएंगे और तो काते हैं अभी हम लोग आए गाइस र्यांज खा रहा चला पूरी बाजी भाई और सेमत अब काफी लोग है साथ में लाइस मेरा भी काना आ गया में खाने जा रहा हूं चोला है पूरी है अब लोग में फापला ढोकला काफी सी चीज़े खाई और र्यांज देखे वापस स सिर्फ पानी पी रहा कुछ खाने रहा है जब मार काता तब ही खाता है और अब मैं खाने जा रहा हूं यह भी मेरे साथ आई है तो अभी चलते हैं टैंपल के अंदर एंट्री गेट खुल चुका अब हम लोग जा रहें अंदर दर्सन के लिए और देखिए गाइस बहुत जादा वीड़ों गई है अचानक से और अभी तुरहं तुर्ण गेट खुले हैं इंट्री गे तो गाइस अंदर चल रहें हम लोग और देखिए कुछ ऐसा है मैं पहली बार आया हूं स्वामी नरायन टैंपल तो मुझे पता नहीं अंदर वीडियो बनाना अलाउड है या इस बाहरर से कुछ ऐसा है और स्थियो सब्सक्राइब बदर बहुत रहने तो आहिसे कि खाने के ढमने कापी और अभी भीव्योस्था गर अभी network इस के अंदर चलग है और यहां के अदर जा रहें और यहां कॉम वीछ लात बेखते हैं प्यष्टे देखिए गाइस रेहां सागे आगे जा रहा है और वह बच्ची भी हम लोग के साथ में जो खुरा फात जादा कर वही है अगाइस अंदर काम चलना देखिए तो अंदर चलते हैं दो देखने क्या है यहां पर बहुत पोड़ है रहा है इस बाइस देखिए आइस यह वीडियो यहीं तक थी और बनाता तो बहुत लंबी हो जाती है फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई